नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना करेंगे लॉन्च, Jharkhand के 18 कारीगर होंगे सम्मानित। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना 17 सितंबर को पूरे देश के 17 स्थानों पर लॉन्च किया जाएगा, जिसमें पूर्वी सिंहभूम जिला भी शामिल है। इस अवसर पर रविवार को सिदगोड़ा स्थित टाउन हॉल में जिला स्तरीय कार्यक्रम होगा, जिसमें केंद्रीय राज्य मंत्री एल मुरुगन पूर्वी सिंहभूम जिले के 18 कारीगरों को सम्मानित करेंगे। इस अवसर पर राज्य के स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा, परिवार कल्याण एवं आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री बन्ना गुप्ता व जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो भी उपस्थित रहेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई दिल्ली के द्वारका स्थित इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन व एक्सपो सेंटर से इस योजना की शुरुआत करेंगे। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण सिदगोड़ा के टाउन हॉल में किया जाएगा, जिसे जिले भर से आए कारीगर भी देखेंगे। बता दें, प्रधानमंत्री विभिन्न स्थानों के कारीगरों से ऑनलाइन संवाद भी करेंगे। सिदगोड़ा स्थित कार्यक्रम स्थल पर विभिन्न स्टॉल भी लगाए जाएंगे, जिसमें जिले भर के कारीगर द्वारा तैयार उनकी कारीगरी की प्रदर्शनी व बिक्री होगी। Jharkhand के स्कूली बच्चों को इस माह मिल जाएगा पोशाक। Jharkhand के स्कूली बच्चों को इस माह पोशाक उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना की ओर से इसके लिए जिलों को 207 करोड़ रुपए उपलब्ध कराए गए हैं, लेकिन अब तक 22 करोड़ ही खर्च हुआ है। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना की निदेशक किरण कुमारी पासी ने शुक्रवार को समीक्षा बैठक की। बैठक में सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक शामिल हुए। समीक्षा के दौरान पाया गया है कि राशि उपलब्ध कराए जाने के बाद भी बच्चों को अब तक पोशाक नहीं मिली है। निदेशक ने इसे गंभीरता से लेते हुए सभी जिलों को निर्देश दिया है कि इस माह के अंत तक हर हाल में बच्चों को पोशाक उपलब्ध कराएं। ऐसा नहीं करने पर डीएससी पर कार्रवाई की जाएगी। बैठक में 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में बच्चों के नामांकन व शिक्षकों के रिक्त पदों की स्थिति की भी जानकारी ली गई है। आजसू का महाअधिवेशन ऐतिहासिक होगा, सुदेश महतो। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि 29-30 सितंबर और 1 अक्टूबर को Ranchi के मोराबादी मैदान में पार्टी का महाअधिवेशन होगा। प्रदेश के सभी युवाओं, महिलाओं, बुजुर्गों की समस्याओं, विचारों और सुझावों पर मंथन के लिए आयोजित यह महाअधिवेशन पूरे राज्य के सवा तीन करोड़ लोगों का अधिवेशन होगा। महाअधिवेशन में पार्टी के एक लाख पदेन पदाधिकारी और राज्य के सभी बत्तीस हजार गांव के प्रतिनिधि शामिल होंगे। महतो ने शनिवार को कटहल मोड़ स्थित ललगुटवा बैंक्वेट हॉल में आयोजित पार्टी के प्रदेश, जिला, विधानसभा और प्रखंड पदाधिकारी की बैठक को संबोधित किया है। उन्होंने कहा है कि महाधिवेशन ऐतिहासिक होगा। इसके माध्यम से आजसू पार्टी राज्य की राजनीति में बदलाव की पटकथा लिखेगी।
Jharkhand में मेडिको टूरिज्म को मिलेगा बढ़ावा। Jharkhand के प्रमुख टूरिस्ट स्पॉट पर मेडिको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए योगा यूस केंद्र खोलने की योजना है। यहाँ पर्यटकों को एक छत के नीचे योगा, आयुर्वेद और पंचकर्म का अनुभव मिलेगा। इसके लिए तीन प्रमुख पर्यटन स्थलों का चयन किया गया है, जहाँ बाहरी और स्थानीय पर्यटक सबसे ज़्यादा पहुँचते हैं। उनमें नेतरहाट, पतरातू और मैक्लुस्कीगंज शामिल है। बता दें, सरकार द्वारा इन्हें योगा यूस केंद्र के रूप में विकसित करने की योजना बनाई गई है। सेंटर को श्रेष्ठ प्रमाणिक आयुर्वेदिक क्लिनिक पंचकर्म केंद्र के रूप में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर्यटन के साथ ही तनाव मुक्ति जैसे कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। सैनिक स्कूल के कार्यक्रम में शामिल हुए राज्यपाल। सैनिक स्कूल तिलैया के 60 वर्ष पूरे होने पर समारोह का आयोजन किया गया। हीरक जयंती समारोह में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस दौरान संबोधित करते हुए सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि दूसरों की रक्षा व मदद करना ही साहस है। जो लोग दूसरों को पीटते हैं वो साहसी नहीं, कायर हैं। उन्होंने आगे यह भी कहा है कि सैनिक स्कूल ने पिछले 60 सालों में देश को सैकड़ों सैन्य प्रशासनिक अधिकारी दिए हैं। यहाँ की पढ़ाई के साथ अनुशासन विद्यार्थियों को हमेशा के लिए सशक्त और सफल बनाता है। बता दें कि सैनिक स्कूल तिलैया के 60 वर्ष पूरे होने पर समारोह का आयोजन किया गया। इस मौके पर बतौर मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे राज्यपाल का प्राचार्य ग्रुप कैप्टन राहुल सकलानी ने स्वागत किया है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सबसे पहले शहीद स्मारक स्थल पर जाकर शहीदों की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया है। पाँच सौ तिहत्तर स्कूलों के प्रभारी प्रधानाध्यापकों का वेतन स्थगित। चतरा जिले के चार प्रखंडों के पाँच सौ तिहत्तर स्कूलों के प्रभारी और प्रधानाध्यापकों का सितंबर महीने का वेतन अथवा मानदेय को स्थगित कर दिया गया है। उनके ऊपर कार्यों में ढीलापन लाने का आरोप है। बता दें, मानदेय स्थगित की कार्रवाई प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी ने की है। प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी संतोष कुमार सिंह सिमरिया में पद पर तैनात हैं। वहीं चतरा, कन्हाचट्टी एवं लावालौंग ब्लॉक के अतिरिक्त प्रभारी में भी हैं। बता दें, उपयुक्त प्रखंडों के सभी सरकारी स्कूलों के प्रभारी और प्रधानाध्यापकों बैंक वेरिफिकेशन व आधार वेरिफिकेशन, छात्रों की प्रगति दो हज़ार बाईस तेईस, शिक्षकों की बायोमेट्रिक अटेंडेंस, छात्रों के अटेंडेंस तथा मध्याह्न भोजन एसएमएस शत प्रतिशत नहीं कराने का आरोप है। अलर्ट मोड पर रहे पीसीआर और टाइगर जवान, सिटी एसपी। राजधानी Ranchi में महिलाओं के साथ छिनतई की वारदात में लगातार इजाफा हो रहा है। वहीं भीड़ वाले इलाके में अपराधी भी दिन दहाड़े घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। ऐसे में थानों के अलावा राजधानी Ranchi में तैनात पीसीआर और टाइगर जवानों की जिम्मेदारी बेहद ही महत्वपूर्ण है। शनिवार को Ranchi पुलिस लाइन में राजधानी के सभी पीसीआर और टाइगर जवानों को हर हाल में पूरी राजधानी पर नजर रखने की हिदायत दी गई है।
बता दें, राजधानी Ranchi की सुरक्षा के लिए कुल 30 पीसीआर वैन में 120 जवान, 50 टाइगर मोबाइल पर 100 जवान दिन रात मुस्तैद रहते हैं। इसके बावजूद राजधानी में मोबाइल चेन की छिनताई जैसी वारदात रुकने का नाम नहीं ले रही। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पीसीआर और टाइगर में पदस्थापित जवान मुस्तैदी से ड्यूटी नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से Ranchi पुलिस की फजीहत हो रही है। Jharkhand में तेजी से फैल रहा डेंगू और चिकुनगुनिया का प्रकोप। Jharkhand में डेंगू और चिकुनगुनिया सभी 24 जिलों में फैल चुका है। पिछले दिनों जमशेदपुर के मानगो में डेंगू के आउटब्रेक के बाद अब Ranchi, साहेबगंज सहित सभी जिलों में डेंगू संक्रमित मरीज मिलने लगे हैं। घरों और आसपास में जमा साफ पानी में पनपने वाले एडिस मच्छर को बढ़ने से रोकने के लिए स्वास्थ्य विभाग और अलग अलग क्षेत्रों के नगर निकाय ने डोर टू डोर सर्वे अभियान एक जुलाई से चला रखा है। डेंगू के हॉटस्पॉट इलाके में डोर टू डोर सर्वे अभियान में दो लाख अठासी हज़ार तीन सौ पैंसठ घरों के नौ लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ निन्यानवे कंटेनरों की जांच की गई। इस डोर टू डोर सर्वे का जो नतीजा आया है वह चौंकाने वाला है। बता दें, इस सर्वे में तेरह हज़ार तीन सौ चौरासी घरों में स्टोर करके रखे गए पानी के चौबीस हज़ार छः सौ चौहत्तर कंटेनर में डेंगू फैलने वाले एडिज मच्छर का लार्वा मिला है। घाटे से उबरने के लिए बिजली दर बढ़ाने में जुटा जेबीवीएनएल। लगातार घाटे में चल रहा Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड इससे उबरने के रास्ते ढूंढने में जुटा है। आंकड़ों पर नजर डालें तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में बाईस सौ करोड़, इक्कीस बाईस में छब्बीस सौ करोड़ और बाईस तेईस में पच्चीस सौ करोड़ का घाटा जेबीवीएनएल को हुआ था। वहीं तेईस चौबीस के दौरान अनुमानित खर्च नौ हज़ार करोड़ का है। ऐसे में घाटे की भरपाई के लिए जेबीवीएनएल को उम्मीद है कि Jharkhand विद्युत नियामक आयोग में लंबित प्रस्ताव पर जल्द फैसला आने से निगम के राजस्व में वृद्धि हो सकेगी। जेबीवीएनएल के महाप्रबंधक ऋषि नंदन के अनुसार नियामक आयोग से फैसला आने के बाद ही नया दर होगा। वहीं निगम का दो वित्तीय वर्ष का प्रस्ताव फिलहाल लंबित है। Ranchi में भी निपाह वायरस का खतरा, मृत्यु की संभावना 40 से 70 प्रतिशत तक। केरल में निपाह वायरस से संक्रमित दो लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं चार संक्रमित हैं। मरने वालों को सीधे संपर्क में आए पंद्रह लोगों को हाई रिस्क की कैटेगरी में रखा गया है। हालांकि आईसीएमआर की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि अभी तक यह पता नहीं चल पाया है कि केरल में निपाह क्यों फैलता है, लेकिन यह बात स्पष्ट हो चुकी है कि इस वायरस से संक्रमित होने पर मृत्यु की संभावना 40 से 70 प्रतिशत तक रहती है। जाहिर है कि यह बेहद ही घातक है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केरल की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने बताया है कि यह बांग्लादेशी वेरिएंट है, यह इंसानों से इंसानों में फैलता है, लिहाजा कोझिकोड के संक्रमित ग्राम पंचायतों को क्वारंटाइन जोन में तब्दील कर दिया गया है। इसको देखते हुए केरल के पड़ोसी राज्य कर्नाटक ने आम जनता को प्रभावित इलाकों में सफर करने से बचने की सलाह दी है। ऐसे में Jharkhand को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसकी वजह है Jharkhand का केरल से ट्रेन कनेक्शन। हरितालिका तीज के लिए विशेष तैयारी कर रही महिलाएँ। अखंड सौभाग्य की कामना लिए महिलाएँ 18 सितंबर को हरितालिका तीज का व्रत रखेंगी। 16 श्रृंगार कर भगवान शिव और पार्वती की पूजा अर्चना कर कथा सुनेंगी। राजधानी में तीज के लिए घरों में तैयारी शुरू कर दी गई है। महिलाएँ ठेकुआ और पुड़किया सहित अन्य प्रसाद बनाने में जुटी हैं। बता दें, राजधानी के बाजार में साड़ी सूट की खरीदारी से लेकर श्रृंगार और पूजन सामग्री की खरीदारी भी जोरों पर हो रही है। तीज को लेकर पार्लरों में भी अच्छी खासी लाइन लगी हुई है। उड़ीसा जंगल क्षेत्र में इलाज करा रहा बीमार नक्सली गुंगा बंगाली। सारंडा जंगल के Jharkhand उड़ीसा सीमांत क्षेत्र में बीमार कुख्यात नक्सली गुंगा बंगाली द्वारा झोला छाप डॉक्टरों से इलाज कराए जाने की खबर है। गुंगा बंगाली का इलाज कहां और किस डॉक्टर द्वारा किया जा रहा है वह स्पष्ट नहीं हो पाया। सूत्रों की माने तो नक्सली गुंगा बंगाली पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहा है। इसके हाथ एवं पैर फूले हुए हैं। वह किस बीमारी से ग्रसित है यह भी स्पष्ट नहीं हुआ है। उसे चलने फिरने में परेशानी हो रही है, इसी वजह से वह अपना इलाज कुछ झोला छाप डॉक्टरों से करवा रहा है। वहीं दूसरी तरफ सरंडा से सटे कोल्हान रिजर्व वन क्षेत्र में लंबे समय से नक्सलियों का भारी जमावड़ा लगा हुआ है। आए दिन पुलिस व नक्सली में मुठभेड़, नक्सलियों द्वारा आईडी ब्लास्ट, पुलिस मुखबिरी के आरोप में ग्रामीणों की हत्या करने की घटनाएं घट रही है। वंदे भारत की सीटें खाली जा रही। यात्रियों को इन दिनों Ranchi पटना Ranchi वंदे भारत का सफर रास नहीं आ रहा है। यही वजह है कि लगातार कई दिनों से इस ट्रेन की अधिकतर सीटें खाली जा रही है। यदि आरक्षण तालिका पर गौर करें तो 16 सितंबर से लेकर 29 सितंबर तक सीसी कैटेगरी की सीटें बुक नहीं हुई है और अलग अलग तिथियों में वंदे भारत की अधिकतर सीटें खाली हैं। ऐसी ही स्थिति ईसी कैटेगरी के वर्थ की भी है। इस कैटेगरी की वर्थ भी बिल्कुल खाली जा रही है। दूसरी ओर हटिया इस्लामपुर हटिया एक्सप्रेस में भीड़ चल रही है। Sleeper, third AC, second AC और प्रथम श्रेणी के वर्थ के लिए यात्रियों को बीच बीच में प्रतीक्षा सूची भी मिल रही है। साइकिल धोने तालाब गए दो बच्चे पानी में डूबे। साइकिल धोने तालाब गए दो बच्चे डूब गए हैं, जिससे दोनों की मौत हो गई। काफ़ी खोजबीन के बाद एक बच्चे का शव को पानी से बाहर निकाला गया है, वहीं दूसरे बच्चे के शव की तलाश की जा रही है। घटना शनिवार शाम Ranchi जिले के नगड़ी थाना क्षेत्र के होटवासी गांव की है। घटना की सूचना मिलते ही काफ़ी संख्या में ग्रामीण तालाब पहुंचे।
बच्चों के परिजन भी होटवासी तालाब पहुंचे। आनन फानन में गांव के तैराकों को बुलाया गया, जिसके बाद उन्होंने तालाब में बच्चों को खोजना शुरू किया। काफ़ी देर तक खोजबीन के बाद एक बच्चे को तैराकों ने खोज निकाला, जिसे तुरंत ही नज़दीकी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया है। Jharkhand बीजेपी सेवा पखवाड़ा मनाएगी। पीएम मोदी के जन्मदिन 17 सितंबर से 2 अक्टूबर गांधी जयंती तक Jharkhand बीजेपी सेवा पखवाड़ा मनाएगी। बीजेपी प्रदेश महामंत्री और मुख्यालय प्रभारी डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने जानकारी देते हुए कहा है कि इस दौरान कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। 17 सितंबर को 11 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के करोड़ों कामगारों के लिए विश्वकर्मा योजना का शुभारंभ करने जा रहे हैं। इस अवसर पर Ranchi के मोराबादी स्थित आर्यभट्ट सभागार में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा एवं जमशेदपुर में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन उपस्थित रहेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर प्रदेश भाजपा मुख्यालय में सुबह 10 बजे से कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। Jharkhand में बीएड कॉलेजों की अधिकांश सीटें खाली। सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में शिक्षक बनकर शिक्षा का अलख जगाने के लिए युवाओं में चाहत अब कम होने लगी है। इसके पीछे सरकार के द्वारा शिक्षक योग्यता को लेकर हो रहे लगातार बदलाव और अनियमित अवसर को माना जा रहा है। एक सरकारी स्कूल में शिक्षक बनने के लिए अभ्यर्थियों को कई परीक्षा पास करनी होती है, इसके बाद वो स्कूल तक पहुंच पाते हैं। हाल के दिनों में प्राइमरी शिक्षक के लिए बीएड के मान्यता के बजाय डीएलएड को सुप्रीम कोर्ट द्वारा अनिवार्य किया जाना और लंबे समय से शिक्षक पात्रता परीक्षा राज्य में नहीं होने से बीएड करने की चाहत रखने वाले युवाओं में भारी कमी है। धन्यवाद।